गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। और आज के नए लेक्चर में हम करेंगे पैराग्राफ, जो कि आपके पेपर में नवोदय का जो टेस्ट होगा उसमें आने वाला है।
उसमें आने वाले क्वेश्चंस के आंसर हम यहाँ पे ढूंढेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले अपने पैराग्राफ को पढ़ते हैं और पैराग्राफ शुरू करें। इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन अवश्य प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए अपना पैराग्राफ पढ़ते हैं। पहले, शहद का प्रयोग लगभग सभी परिवारों में होता है। यह पहली वस्तु है जो बच्चों को पैदा होते ही खिलाई जाती है, पर बहुत कम लोग यह जानते हैं कि शुद्ध शहद कैसे उत्पन्न होता है। बच्चा जब पैदा होता है तो उसको पहले शहद की गुट्टी दी जाती है, लेकिन लोग ये नहीं जानते कि शुद्ध शहद कैसे उत्पन्न होता है। शहद की मक्खियाँ फूलों से रस चूसती हैं। वे बड़े-बड़े पेड़ों व पहाड़ियों पर छत्ता बनाते हैं। जहाँ बहुत सारी मधुमक्खियाँ इकट्ठी एक परिवार की तरह रहती है ना, उसमें वो छत्ता बना लेती हैं वहाँ पे। इन छतों को छत्तों को तोड़ना आसान नहीं है, क्योंकि बहुत सारी मधुमक्खियाँ होती हैं उसमें, वो सारी काट जाती हैं। शहद निकालने के लिए मक्खियों को धुआं करके भगा दिया जाता है। उस छत्ते के नीचे धुआं कर दी जाती है ताकि धुआं उस छत्ते तक
पहुंचे और मधुमक्खियां वहां से भाग जाएं। एक छत्ते में लगभग पंद्रह किलोग्राम तक शहद निकल आता है। एक छत्ते में जो बड़ा सा पूरा छत्ता बन जाता है उसमें कितना शहद निकल जाता है? पंद्रह किलोग्राम। इसके साथ साथ लगभग एक किलोग्राम से अधिक मोम भी निकल आता है। मधुमक्खियों के छत्ते में मोम होता है ना, वो छत्ता मोम का ही बना हुआ होता है। तो एक किलोग्राम मोम, तो क्या निकलता है छत्ते में? पंद्रह किलोग्राम शहद और एक किलोग्राम के आसपास मोम निकल आता है। और यह मोम मोमबत्ती बनाने के काम आता है। शहद में बहुत गुण होते हैं। तो जो छत्ते से जो मोम मिलता है उससे क्या बनाया जाता है? मोमबत्तियाँ। तो ये पैराग्राफ हमने पढ़ लिया है। अगर आप समझ में नहीं आए तो पैराग्राफ को दोबारा से पढ़ो, फिर भी नहीं आए तो तीसरी बार भी पढ़ो, और जब अच्छे से समझ में आ जाए तब अपने क्वेश्चन करते हैं। चलिए हम अपने क्वेश्चन कर लेते हैं। शहद कहाँ से प्राप्त होता है? अपने इसमें देखो क्या बता रखा है, इसमें कहाँ से प्राप्त होता है, तो अपने ऑप्शन देखेंगे और फिर पैराग्राफ में देखेंगे कहाँ पे हमने पढ़ा था।
तो देखो इसमें ऑप्शन है, ए ऑप्शन है खेतों से, बी फूलों से, सी जानवरों से, डी कारखानों से। तो देखो कहाँ से मिलता है भाई, फूलों का रस चूसती हैं मधुमक्खियाँ। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है शहद की मक्खियाँ फूलों से रस चूसती हैं और फिर वो छत्ता बनाती हैं और छत्ते में शहद देती हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा करेक्ट इसमें यही रहेगा कि फूलों से हमें शहद मिलता है, क्योंकि मधुमक्खियाँ फूलों से रस चूसती हैं और फिर वो उस रस को शहद में कन्वर्ट कर देती हैं। अगला क्वेश्चन है, धुआँ क्यों किया जाता है? तो ऑप्शन है मधुमक्खियों को भगाने के लिए, मच्छरों को भगाने के लिए, शहद बनाने के लिए, या डी ऑप्शन है जानवरों को भगाने के लिए। तो किस लिए किया जाता है धुआँ? हमने पैराग्राफ में पढ़ा है मक्खियों को भगाने के लिए। जब शहद निकालते हैं छत्ते में से तो पहले मधुमक्खियों को भगाने के लिए नीचे धुआँ किया जाता है ना। तो ए ऑप्शन अपना राइट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह किलोग्राम शहद निकलता है कहाँ से? लगभग एक छत्ते से, लगभग दो छत्तों से, लगभग तीन छत्तों से, या लगभग आठ छत्तों से। तो कितने छत्तों से निकलता है? देखो अपने यहाँ पे है इसमें पैराग्राफ में एक छत्ते में लगभग पंद्रह किलोग्राम शहद निकलता है, है ना। तो यहाँ अपना ए ऑप्शन राइट ऑप्शन है एक छत्ते से। अगला अपना क्वेश्चन है, एक छत्ते से कितना किलोग्राम मोम निकल आता है? शहद के साथ साथ छत्ते से मोम भी निकलता है ना, तो कितना मोम निकलता है? देखो पैराग्राफ में दे रखा है यहाँ पे लगभग एक किलोग्राम से अधिक मोम भी निकल जाता है। एक छत्ते की बात हो रही है ना, तो यहाँ ऑप्शन देखते हैं, दो किलोग्राम से अधिक, एक किलोग्राम से अधिक, तीन किलोग्राम से अधिक, तो इनमें से कौन सा होगा? यहाँ पे कह रहा है एक किलोग्राम से अधिक, अपने पैराग्राफ में यही कह रहा है ना, तो अपना बी ऑप्शन राइट ऑप्शन रहेगा। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, मोम से क्या बनाया जाता है? देखो अपने पैराग्राफ में लिखा हुआ है एक किलोग्राम से अधिक मोम भी निकल आता है और मोमबत्ती बनाने के काम में आता है। तो मोम से क्या बनता है? शहद, मोमबत्ती, छत्ता या उपयुक्त सभी। तो मोम से मोमबत्ती बनाई जाती है, है ना। अब छत्ते से तो प्राप्ति होता है मोम, है ना, तो इसलिए अपना सी ऑप्शन ही राइट ऑप्शन है। इसी तरह से और भी आप कितने ही पैराग्राफ कर सकते हो। जब उन पैराग्राफ को एक बार, दो बार, तीन बार अच्छे से पढ़ोगे, फिर उनके क्वेश्चंस को पढ़ोगे, ऑप्शंस को पढ़ोगे, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे। एक बार भी नहीं आएगा, दो बार में आ जाएगा, दो बार में नहीं तो तीसरी बार पढ़ोगे तब ज़रूर समझ में आ जाएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और शेयर कर देना। वीडियो को भी अधिक स्टूडेंट्स के बीच में शेयर करना ताकि सभी इसका फ़ायदा उठा सकें। Thank you.